Hello students, myself Suman. Welcome to my YouTube channel Study with Suman. Today in this video, I'm going to explain lesson number 3 of class 8th Social Science of Geography. Lesson number 3 जिसका नाम है खनिज और शक्ति संसाधन। अब खनिज खनिज क्या होते हैं? खनिज ऐसे पदार्थ जो हमें प्राकृतिक रूप से मिलते हैं, एक निश्चित रासायनिक संगठन होता है, उसे खनिज कहते हैं। आइए हम पाठ को शुरू करते हैं। इसमें किरी सुकांत से मिलने धनबाद के निकट उसके पैतृक स्थान पर जा रही थी। एक लड़की है किरी, जब अपने फ्रेंड से मिलने जा रही थी। अब जिस स्थान पर वो जा रही थी वो स्थान धूल से भरा हुआ था और वो धूल जो थी वो काले रंग की थी। अब वो उसे कहती है कि स्थान इतना काला और धूल भरा क्यों है? सुकांत कहता है क्योंकि यहाँ पर कोयला खदान जो है वो निकट है और ये कोयला खदान निकट होने के कारण ही यहाँ जो स्थान है वो धूल से भरा हुआ है। आप देखो चित्र में देखो, वो कहता है कि क्या आप उन ट्रकों को देख रहे हो? ये सभी जो हैं कोयले को ले जा रहे हैं जो कि खनिज है। और पूछते खनिज क्या है? तो उस एग्जाम्पल देता है, एक उदाहरण देता है, जैसे आप बिस्किट खाते हो तो उसमें जो प्रयुक्त पदार्थ हैं जो उसमें पदार्थ सम्मिलित किए गए हैं कि आपको अलग अलग नज़र आते हैं। इसी प्रकार से इन पृथ्वी पर चट्टानों में कई पदार्थ मिले हुए हैं जिन्हें हम खनिज कहते हैं। अभी जो खनिज हैं ये पृथ्वी की चट्टान प्रॉपर्टी पर, जहाँ चट्टानें हैं पृथ्वी की ऊपरी सतह पर, उस पर उसके नीचे कई जगह सभी जगह तकरीबन फैले हुए हैं। अब एक वो पदार्थ जो प्राकृतिक रूप से प्राप्त होता है और जिसका एक निश्चित रासायनिक, जिसमें केमिकल प्रोपोर्शन जो है वो निश्चित मात्रा में होता है, उसे खनिज कहते हैं। अब खनिज जो है पूरे स्थानों पर, पूरे पृथ्वी पर समान रूप से वितरित नहीं आएंगे, समान रूप से नहीं पाए जाते हैं। ये किसी विशेष क्षेत्र में या ऐसे क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ पर बहुत सारे शैल समूह इकट्ठे होते हैं। जैसे कोयला है, कई लाख सालों तक चट्टानें दबने से, उलट पलट होने से या फिर पेड़ों के ज़मीन के नीचे आने से कोयला बनता है। अब कई हज़ार साल वो दबे रहते हैं, फिर शैलें बनती हैं, उसके बाद वो कोयले में परिवर्तित होते हैं। इसी प्रकार से अब आपके भोजन में नमक है, आपके पेंसिल में ग्रेफाइट है, ये सभी जो है खनिज हैं। लेकिन ये खनिज कुछ ऐसे क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ हम आसानी से नहीं जा सकते, जैसे अंटार्कटिका है। अब ये जो खनिज हैं इनका भौतिक गुण, रंग, घनत्व, कठोरता, उनके रासायनिक गुण और उनकी विलेयता किसमें, किस चीज़ में कितने समा सकते हैं, इन गुणों के आधार पर हम खनिजों को पहचान सकते हैं। अब एग्जाम्पल लिया ना, जैसे पेंसिल है, हम रोज़ यूज़ करते हैं, इसमें ग्रेफाइट है। अभी ग्रेफाइट कहाँ से आता है? ग्रेफाइट भी एक खनिज है, जिसे खनन के निकाला जाता है और फिर उसका उपयुक्त प्रकार से उपयोग किया जाता है। कोयला है, आप लोग देखते हो अंगीठी में कोयला जलाया जाता है, वो कोयला कहाँ से आता है? वो कोयला भी पृथ्वी के नीचे से निकाला जाता है, उसके बाद उसके अलग अलग प्रकार के उपयोग किए जाते हैं। अब हम बात करते हैं खनिजों के प्रकार की। अब जैसे हमने कहा कि पृथ्वी पर खनिज फैले हुए हैं, अब पृथ्वी पर तीन हज़ार से अधिक विभिन्न खनिज हैं। वो क्यों, किस आधार पर हैं? संरचना के आधार पर हैं। अब इस संरचना के आधार पर हम खनिजों को दो भागों में बांट सकते हैं, धात्विक और अधात्विक। धात्विक मतलब ऐसे खनिज जिसमें धातुएं पाई जाते हैं और अधात्विक जिसमें धातुएं नहीं होते हैं। धात्विक खनिज जो ऊष्मा और विद्युत को सुचालित करते हैं, यानी कि उसमें से ऊष्मा विद्युत को आसानी से उसमें से वो पार हो सकती हैं। जैसे कोयला जलाते हैं तो कितनी उसमें काफ़ी देर तक कोयला गर्म रहता है, उसमें चमक होती है। जैसे लोह अयस्क है, मैंगनीज अयस्क है, बॉक्साइट है। अब ये धात्विक खनिज जो है लोह भी हो सकते हैं और अलोह भी हो सकते हैं। किसी दो और प्रकार से इसको हम आगे बांट सकते हैं, लोह और अलोह में। क्यों? लोह मतलब जिसमें लोहा होता है ऐसे खनिज, और अलोह जिसमें लोहा विद्यमान नहीं होता है। अब जैसे लोहा अयस्क है, मैंगनीज है, इसमें लोहा पाया जाता है, जबकि अलोह जैसे सोना है, चांदी है, ये भी खनिज है, लेकिन ये सब जो है ये अलोह खनिज है, ये धातु है, सोना चांदी धातु है, लेकिन इनमें लोहा नहीं है, इसलिए ये अलोह धातु हैं, अलोह खनिज कहते हैं। अब ये अयस्क के बारे में बात की, अब ऐसे शैल जिनसे खनिजों का खनन किया जाता है, खनिजों को निकाला जाता है, उन्हें अयस्क कहा जाता है। अब अधात्विक खनिज, अधात्विक खनिज मतलब जिसमें धातुएं नहीं होती हैं, जैसे चूना पत्थर है, जिप्सम है, अभ्रक है, ये सब जो है इसमें धातुएं नहीं है। अब खनिज है, खनिज अब पेट्रोलियम है, आप लोग कार चलाते हो उसमें पेट्रोल डलता है, डीजल डलता है, वो कहाँ से आता है? एलपीजी गैस बनती है, वो पेट्रोलियम भी एक बड़ा खनिज है जिसमें लोहा नहीं पाया जाता है, ये भी पृथ्वी के अंदर से नीचे से निकाला जाता है। अब इन खनिजों को किस प्रकार निकालते हैं, क्या क्या इसकी विधियां हैं और इनका निष्कर्षण किस प्रकार किया जाता है। देखिए, अब खनिजों का निष्कर्षण खनन के द्वारा, खोदकर, प्रवेधन के द्वारा और आखनन के द्वारा। अब खनन भी दो प्रकार का होता है, विवृत खनन और कूपकी खनन।
अब इन सबका मतलब क्या है देखो, अब पृथ्वी के सतह के अंदर दबी शैलों से खनिजों को बाहर निकालने की प्रक्रिया खनन कहलाती है। पृथ्वी के सतह के अंदर से जो खनिज उसमें दबे हुए हैं, उन्हें चाहे तो खोद कर निकाला जाए, चाहे मशीनों से निकाला जाए, उन्हें किसी प्रकार से निकाला जाए, वो प्रक्रिया खनिजों को बाहर निकालने की प्रक्रिया खनन कहलाती है। अब जो खनिज कम गहराई में स्थित है, ज़्यादा गहरे नहीं है, कम गहराई में स्थित हैं और पृथ्वी के ऊपरी स्तर को, पृष्ठीय स्तर को हटाकर निकाले जाते हैं, उसे विवृत खनन कहते हैं। हमने देखा ना दो बार खनन विवृत कूप की, जबकि जो खनिज बहुत ज़्यादा गहराई में स्थित हैं उन्हें कूप की खनन कहते हैं। अब कूप की मतलब ऐसे गहन वेधन, अब जैसे मशीनें हैं, मशीनों की सहायता से मशीनों को नीचे से ज़मीन में ले जाते हैं, वैसे पानी निकालते हैं हम लोग ट्यूबवेल से, ट्यूबवेल होता है वहाँ सबमर्सिबल पानी निकालने के लिए यूज़ करते हैं, तो कितनी ज़्यादा गहराई तक हमें पहुँचाते हैं। तो इसी प्रकार से जहाँ हमें पता लगता है कि वहाँ खनिज है, वहाँ पर अलग अलग मशीनों को गहराई तक ले जाता है और कूप की सहायता से, कुएँ के जैसे उन्हें गोलाई आकार में, चौरस आकार में बनाता है और मशीनों की सहायता से उन खनिजों को बाहर निकालते हैं, तो उसे कूपक या कूप की खनन कहते हैं। अब जैसे पेट्रोलियम है, प्राकृतिक गैस है, ये हमारी ज़मीन के बहुत नीचे है। आपको पता है हमारी ज़मीन के नीचे कितनी गैसें हैं। अभी प्राकृतिक गैस जो है इस धरती के बहुत नीचे पाई जाती हैं। अब उन्हें बाहर निकालने के लिए गहन कूप, कूप वही कुएं के समान, बहुत ही गहन मतलब बहुत ही गहराई से खुदाई की जाती है, जिसे क्या कहते हैं, प्रवेधन। अब आगे मैं पढ़ा था इसके निष्कर्षण की एक और प्रक्रिया थी जिसे थे हम कहते थे आखनन। अब आखनन क्या है? आखनन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा सतह के निकट खनिजों को आसानी से सिर्फ खोद कर निकाला जाता है, उसे आखनन कहते हैं। तो इस वीडियो में हमने क्या देखा, हमने क्या पढ़ा, खनिज क्या होते हैं, खनिज के प्रकार क्या हैं और खनिजों का निष्कर्षण किस प्रकार किया जाता है। तो डियर स्टूडेंट्स, अगली वीडियो में, इस नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे खनिजों के वितरण की। तो खनिजों का वितरण किस प्रकार से, किस किस महाद्वीप में कौन से खनिज पाए जाते हैं, पूरे विश्व में कितनी मात्रा में है, हमारे भारत में किस प्रकार से इनका वितरण किया जाता है, किस प्रकार बटे हुए हैं, इन सबको हम अगली वीडियो में देखेंगे और समझेंगे। तो उम्मीद करती हूँ जितना हमने अब तक लेसन पढ़ा है वो आप सबको समझ में आ गया होगा।
Do like, share and subscribe my channel Study with Suman. Thank you.